हेलो साथियों, Chawda sir lecture YouTube channel और Chawda sir lecture Facebook page पर आपका स्वागत है। हम इस वीडियो में आपके लिए अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा दो प्रदेशों की पूरी जानकारी लेके आए हैं। इन दोनों प्रदेश के बारे में हम आपको इस वीडियो के अंदर पूरा बताने वाले हैं। सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश की बात करते हैं। अरुणाचल प्रदेश जो कि पूर्वोत्तर भारत का राज्य है और उसके जो मुख्यमंत्री है वो है पेमा खांडू। पेमा खांडू यहाँ के मुख्यमंत्री है। अरुणाचल प्रदेश की जो राजधानी है वो है ईटानगर। सबसे बड़ा जो शहर है अरुणाचल प्रदेश का वो भी ईटानगर है। और अरुणाचल प्रदेश में कुल 25 जिले हैं। जो आधिकारिक भाषा है, जो राजभाषा है वहां की, वो है अंग्रेजी। अरुणाचल प्रदेश की राजभाषा कौन सी है? अंग्रेजी। और अरुणाचल प्रदेश को जब राज्य का दर्जा कब मिला? राज्य का दर्जा 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी, 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को अरुणाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा मिला था। उसके पहले यह केंद्र शासित प्रदेश था, मतलब उसके पहले राज्य का दर्जा इसके पास नहीं था, केंद्र शासित प्रदेश था। अरुणाचल की जो सरकार है वो अरुणाचल प्रदेश सरकार कहलाती है। और राज्यपाल जो वर्तमान में 2022 में हम ये वीडियो बना रहे हैं, देखिए बाकी जानकारी कभी भी बदल जाती, बदलती नहीं है, सिर्फ दो जानकारी बदलती है, एक मुख्यमंत्री बदल जाते हैं और एक राज्यपाल बदल जाते हैं। तो ये आप समय अनुसार चेक कर लें। अभी 2022 मार्च चल रहा है, एंड है, मतलब अप्रैल लगने वाला है, तो इसलिए यहाँ पे जो अभी राज्यपाल है इनके वो है बीडी मिश्रा और जो मुख्यमंत्री है वो प्रेमा पेमा खांडू है। ये दो ही चीजें बदल सकती है, बाकी कुछ भी बदलेगा नहीं। तो हमने आपको बता दिया राज्यपाल बीडी मिश्रा, मुख्यमंत्री पेमा खांडू जो बीजेपी से है। जो विधानमंडल है वहां पे एक सदनी है, कुछ जगह दो सदनी विधानमंडल भी होते हैं, वहां पे एक सदनी विधानमंडल है। और विधानसभा की जो सीटें हैं 60 है, मतलब वहां से 60 विधायक चुन के जाते हैं। जो भारतीय संसद में राज्यसभा की जो सीट है वो सिर्फ एक ही सीट है यहां से, और लोकसभा की कितनी? दो सीटें हैं। राज्यसभा की एक सीट है और लोकसभा की दो सीटें हैं। यहां का जो उच्च न्यायालय है वो उच्च न्यायालय गुवाहाटी उच्च न्यायालय है, ईटानगर बेंच में कहलाता है। और अरुणाचल प्रदेश की जो सबसे रोचक और विशेषणीय बात है, विश्वसनीय बात है, वो है अरुणाचल प्रदेश को आर्किड स्वर्ग भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे 500 से ज्यादा प्रजाति के आर्किड पाए जाते हैं, तो इसको क्या कहा जाता है? आर्किड स्वर्ग भी कहा जाता है अरुणाचल प्रदेश को। तो आपको अरुणाचल प्रदेश की जानकारी पसंद आई होगी, आप वीडियो को लाइक जरूर करें। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, यूट्यूब पे है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर फेसबुक पे है तो पेज को फॉलो जरूर करें। अब देखते हैं त्रिपुरा की जानकारी, पूरी जानकारी मैं आपको त्रिपुरा की बताता हूं।
बात करते हैं त्रिपुरा की, तो त्रिपुरा के जो मुख्यमंत्री है वो विप्लव कुमार देव है, ये भी बीजेपी के हैं। और जो त्रिपुरा राज्य है वो उत्तर पूर्वी सीमा पर स्थित है भारत में। इसकी राजधानी है अगरतला और सबसे बड़ा शहर भी इसका क्या है, अगरतला है। इसमें कुल आठ जिले हैं। यहाँ पे जो राजभाषा है वो बंगाली भी बोली जाती है। एक कोक बोरे को कोक बोरे को भी बोलते हैं, काक बेरो को भी बोलते हैं। वहां की स्थानीय भाषा है, त्रिपुरा की भाषा बोलते हैं उसको, और अंग्रेजी तीनों इस्तेमाल की जाती है वहां पे। इसका जो गठन है, इस राज्य का जो गठन है वो हुआ था 21 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर में। जो सरकार है वो त्रिपुरा सरकार कहलाती है। राज्यपाल जो है वहां पे अभी वर्तमान में वो है रमेश बैस और मुख्यमंत्री है विप्लव कुमार देव, वो बीजेपी के हैं। विधानमंडल ये भी एक सदन नहीं है, एक सदन विधानमंडल है। और विधानसभा की जो सीटें हैं यहाँ पे भी साठ सीटें हैं। भारतीय संसद राज्यसभा की एक सीट, लोकसभा की दो सीटें हैं यहाँ पे भी। और जो उच्च न्यायालय है वो त्रिपुरा उच्च न्यायालय है, त्रिपुरा के अंदर है उच्च न्यायालय इसका। तो आपको वीडियो पसंद आया होगा, अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, फेसबुक पे है तो हमारे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। अगले वीडियो का इंतजार कीजिए, हम अन्य विषय अन्य टॉपिकों पे भी आपके लिए वीडियो लेके आते रहेंगे। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, धन्यवाद।